नमस्कार किसान भाइयों, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, ये जो है Katla मछली है और उसके बच्चे हैं और ये बच्चे जो है 250 लाइन का हो गया है। इसमें हम लोगों ने जीरा साइज़ का बच्चा इस तालाब में जो है 10 लाख बच्चे स्टॉक किया हुआ था और ये बच्चे जो है बारिश में थोड़ा इसको चला के हलचल करनी थी, 30 दिन इसका पूरा हो गया था, इस वजह से ये जाल भी चली है और एक जन को ये बच्चा जो है देना भी है। बहुत ज़्यादा नहीं उनको चाहिए था, आ, सिर्फ मतलब 2000 बच्चे उनको चाहिए था। तो उसी हिसाब से अब इसको निकाल के हम लोग महिंद्रा की जो पिकअप होती है उसमें लोडिंग करके उनको दे भी देंगे। और उसी हिसाब से जैसे 30 दिन इसका पूरा हो गया है तो जाल भी चलाना ज़रूरी होता है, क्योंकि Imc मछलियों में जो है एक महीने पे एक बार जाल चला देने से उनमें जो सुस्तपन होता है वो दूर हो जाता है। उसी वजह से ये जो है जाल चलाई जाती है। तो आप देख पा रहे होंगे अभी इस स्क्रीन पे उसको हम बच्चे को हाथ में लेके आपको दिखाएंगे भी कि कितना बड़ा बच्चा है और क्या एक्टिविटी है इन बच्चों की और क्या आ, मतलब क्वालिटी है। मतलब बहुत लोग होते हैं ना कि आ, जो Katla होता है तो उसमें डबल ब्रीड करा देते हैं, जिसे आप दोगला Katla भी बोल सकते हैं। तो प्योर जो रहता है तो आप देख पाएंगे। तो अभी तो ये थोड़ा सा देखा जा रहा है कि इनमें कोई दिक्कत उक्कत तो नहीं है। और इनको, इन बच्चों को जो है जब हम लोगों ने जीरा साइज़ का स्टॉक किया हुआ था तो इसको जो है सरसों की खली और राइस ब्राउन और जो अपना आता है मक्के का दर्रा, ये तीनों मिक्स करके हम लोग इसको पहले एक महीने तक पिलाए हुए थे। मतलब इसको घोल करके पानी के ऊपर छिड़का जाता था। उसके बाद जो है अब जो है इसका जो तसला होता है एक, उसी के ज़रिए हम लोग इसको फीडिंग कराते हैं। तो दोस्तों जो भी लोग नए आए हों प्लीज़ जो है चैनल पे प्लीज़ जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि और भी किसानों को ये वीडियो यूट्यूब के माध्यम से जा सके। सब्सक्राइब करने में आपका कुछ भी पेमेंट नहीं लगना है, तो प्लीज़ जो है चैनल को अपना प्यार दीजिए। और देखिए ये कितने एक्टिव बच्चे हैं जो इतना उछल कूद कर रहे हैं, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। तो क्या होता है, हापे में जब इसको रख के सस्टेन कराया जाता है 2-3 घंटों के लिए, तो ये मजबूत हो जाते हैं और एक्टिव हो जाते हैं बच्चे, क्योंकि कम जगह में ज़्यादा बच्चे जब रखे जाते हैं तो एक्टिव हो जाते हैं और वो दूर तक सफ़र करने में बड़े आराम से चले भी जाते हैं। तो देखिए अभी इसको हम लोग थोड़ा सा निकाल करके इसको जो है तौलेंगे और तौल करके जो है जो पिकअप होता है, डाला होता है, उसी के माध्यम से हम दूसरे किसान के यहाँ जो है इसको लेके देंगे। तो ये देखिए ऐसे ही करके हम लोग बच्चे को जो है तौलते हैं और ऐसे ही जो है डाले में पानी भर के उसी में छोड़ देते हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिए, अभी भी आ, कई चीज़ें हैं जो आपको इसी वीडियो में मिलेंगी जानने के लिए।
और जितना भी बच्चा हम लोग स्टॉक करते हैं वो सेपरेट सेपरेट रखे हैं। जैसे कि किसी में रोहू है तो उसमें सिर्फ और सिर्फ रोहू का ही बच्चा स्टॉक करते हैं, जिसमें Katla है तो Katla का ही पूरा स्टॉक करते हैं। मिक्स में कल्चर नहीं कराते हैं क्योंकि सभी लोग जो है अपना अलग अलग परसेंटेज लेके आते हैं कि हमको इतना परसेंट रोहू चाहिए, उतना परसेंट जो है Katla चाहिए। तो उसी हिसाब से सब तालाबों में अलग अलग जो है ब्रीडें एक एक जो है रखी जाती हैं। हाँ, हो सकता है कुछ बच्चे जो है मिक्स में चले आते हैं तो उनको हम लोग जब जाल चलाते हैं तो उसको हाथ से निकाल के उसको अलग कर देते हैं, फ़िल्टर कर देते हैं उस बच्चे को। तो ये देखिए, ये बच्चा जो है लेके जा रहे हैं इस महिंद्रा की पिकअप जो डाला है इसमें पानी भरा हुआ है और इसी में ये बच्चे को ऐसे ही छोड़ देंगे क्योंकि बच्चा बहुत कम जाएगा, इनके यहाँ दो ही हज़ार बच्चा है। तो फिर भी हापा चलाते हुए जाएंगे, अभी हापा भी दिखाएंगे कैसे ये हापा मारते हुए ये बच्चे को लेके जाएंगे। ये एक तालाब का पूरा व्यू है और ये तालाब जो है पाँच एकड़ में बना हुआ है, जिसमें जो है सात तालाब हम लोगों ने चार छोटे छोटे और तीन जो है एक एक एकड़ के तालाब बनाया हुआ है, जिसमें ये मछली निकल रही है। ये पूरा एक एकड़ का तालाब है और ये देख पा रहे होंगे ये पूरा जो है एक एकड़ का ये तालाब है जिसमें मछली को पकड़ा गया है। और जो आप स्क्रीन के आगे वाले तालाब को देख रहे हैं ये हाफ हाफ एकड़ के दो तालाब हैं। तो अब जो है लोडिंग हो गया है, तो आइए दिखाते हैं बच्चों को। तो ये गाड़ी के जो अंदर का व्यू है जो डाला है, आप देख सकते हैं जो बच्चे इसमें हम लोगों ने रखा हुआ है। ये जो है प्योर जो है Katla मछली के बच्चे हैं, आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे। ऐसे ही पानी में रख करके इसको जो है लेके जाया जाता है एक जगह से दूसरी जगह। जिसके पास ऑक्सीजन नहीं होती तो इस माध्यम से लेके जाया जाता है। अगर ऑक्सीजन रहेगी तो इन बच्चों को जो ढाई सौ बच्चा है वो एक पॉलीथीन में एक ही केजी आएगा, लगभग ढाई सौ बच्चे आएंगे, क्योंकि जब बच्चा बड़ा होता है तो उसको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है। तो देखिए आपको दिखाते हैं हाथ में पकड़ करके, ये देखिए प्योर जो है Katla मछली के बच्चे हैं ये, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। ये साइज़ है इनका जो ढाई सौ लाइन का बच्चा है। तो इसमें अभी हम लोग हापा चलाते हुए इसको लेके दूसरे किसानों को तक जो है लेके जाएंगे। तो ये रहा तालाब जो पाँच एकड़ का है, एक व्यू दिखाते हैं आपको। ये साइड नेट से पूरा कवर्ड है, पूरा तालाब किनारे किनारे पे जाली लगी हुई है। उससे ये रहता है सांप वगैरह जो है इस तालाब में नहीं जा पाते हैं। थोड़ा सा मिट्टी में ये दबा करके ये जाली जो है किनारे किनारे पे लगी हुई होती है।
और जो भाई लोगों को सीड चाहिए, बच्चा चाहिए, वो हमसे दिए गए नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं और बच्चा आप अपने यहाँ मंगा सकते हैं। अगर जैसे मेरे तालाब से नहीं जाएगा तो जो हमारी हैचरीज़ वगैरह हैं वहाँ से हम बच्चा आप तक जो है भेज पाते हैं। और ये देखिए, ये हापा लग रहा है और थोड़ा सा बच्चा इसमें स्टॉक करेंगे और ये गाड़ी जाएगी, वहाँ छोड़ के आएगी। तो कुछ लोगों को और चाहिए था तो इसमें जो है हापा लगा के ऐसे ही इसको रोका जाता है ताकि जो है ये तब तक ये टाइट हो सके बच्चे और एक जगह से दूसरी जगह जाने में जो है अच्छे से सस्टेन कर पाएँ। तो ऐसे भी आप जो है हापा लगाने का यही ज़रिया होता है और ऐसे ही हापा आप लोग भी लगा लिया करिए। और इस चैनल पे जो है और सारी वीडियोस आने वाली हैं जो कृषि से रिलेटेड हैं, जैसे मुर्गी पालन हो गया उसका भी वीडियो आएगा और जो खेती किसानी होती है उसका भी वीडियो आएगा। मछली पे तो ये ख़ास चैनल है ही है, और भी कुछ वीडियोस रहेंगे तो आपको दिखाने की कोशिश पूरी करेंगे। जिसको जो पसंद हो वो आदमी अपना काम कर सकता है। और जो है एक एकड़ में Imc मछली का अगर जब जैसे आप एक केजी प्लस करके निकालने वाले हैं तो उसमें पाँच हज़ार बच्चों से ज़्यादा आप लोग जो है स्टॉक मत किया करिए, क्योंकि हाई डेंसिटी होने के कारण जो है उसमें ऑक्सीजन शॉर्टेज होता है और भी जो है मछली ग्रोथ नहीं कर पाती हैं। कई लोग जो है बहुत ज़्यादा जो है बच्चे को डाल देते हैं कि दस दस बीस बीस हज़ार जो है एक एक एकड़ में डाल देते हैं, तो ऐसे इसमें जो है वो ग्रोथ नहीं कर पाती हैं। तो प्लीज़ जो है अगर आपको एक के जी, डेढ़ के जी, दो के जी लेके जाना है बच्चों को, वहाँ पे हार्वेस्ट करना है, तो आप जो है एक एकड़ में पाँच हज़ार बच्चों से ज़्यादा आप जो है स्टॉक ना किया करिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी है हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और चैनल पे जो नए आए हों प्लीज़ जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, बाय बाय।